नमस्कार दोस्तों, Aviral Times में आप सभी का स्वागत है। पिछले साल आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप में शानदार प्रदर्शन के बावजूद मेजबान टीम भारत चैंपियन नहीं बन पाई थी। फाइनल में टीम इंडिया को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दिल तोड़ने वाली हार का सामना करना पड़ा। फाइनल से पहले रोहित शर्मा की अगुवाई वाली टीम इंडिया एक भी मैच नहीं हारी थी, लेकिन उनकी किस्मत में वनडे वर्ल्ड कप champion बनना नहीं लिखा था। रोहित और भारतीय टीम अब उस हार को भुलाकर आगे बढ़ चुकी है। इस बीच एक ऐसी खबर आई है जो उस हार के दर्द को कुछ हद तक कम कर सकती है। दरअसल आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप की कमाई पर एक रिपोर्ट जारी की गई है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि वनडे वर्ल्ड कप 2023 से बीसीसीआई को 11,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई हुई है। यह रिपोर्ट आईसीसी ने जारी की है। इसके मुताबिक 2023 में भारत में हुए वनडे वर्ल्ड कप से एक दशमलव उनतालीस अरब डॉलर का रेवेन्यू आया। इससे सबसे ज्यादा फायदा पर्यटन क्षेत्र को हुआ। आईसीसी के लिए निल्सन द्वारा दिए गए आर्थिक प्रभाव आकलन में दावा किया गया है कि पिछले साल अक्टूबर से नवंबर में आयोजित प्रतिष्ठित टूर्नामेंट अब तक का सबसे बड़ा वनडे विश्व कप था। आईसीसी के मुख्य कार्यकारी जोफ एलार्डिस ने एक बयान में कहा, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 ने क्रिकेट की महत्वपूर्ण आर्थिक शक्ति का प्रदर्शन किया है, जिससे भारत को एक दशमलव उनतालीस अरब डॉलर यानी कि ग्यारह हजार छह सौ सैंतीस करोड़ रुपए का आर्थिक लाभ हुआ है। टूर्नामेंट के फाइनल में भारत की जीत का सिलसिला खत्म करते हुए ऑस्ट्रेलिया ने रिकॉर्ड छठी बार खिताब जीता। आईसीसी के बयान में कहा गया कि मेजबान शहरों ने आवास, यात्रा, परिवहन और भोजन और पेय पदार्थों सहित आठ सौ इकसठ दशमलव चार मिलियन डॉलर का पर्यटन राजस्व अर्जित किया, क्योंकि मैचों के लिए बड़ी संख्या में घरेलू और विदेशी पर्यटक पहुंचे। हालांकि आईसीसी ने यह स्पष्ट नहीं किया है कि रिपोर्ट में बताए गए आंकड़े वास्तविक आए हैं या नहीं। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि रिकॉर्ड बारह लाख पचास हजार दर्शकों ने स्टेडियम में वनडे विश्व कप देखा और उनमें से लगभग पचहत्तर प्रतिशत पहली बार आईसीसी 50 ओवर का मैच देखने आए। आईसीसी के बयान के मुताबिक इंटरव्यू से पहले पचपन फीसदी अंतर्राष्ट्रीय प्रशंसक नियमित रूप से भारत आते थे, जबकि 19 फीसदी अंतर्राष्ट्रीय प्रशंसक विश्व कप के कारण पहली बार भारत आए थे। धन्यवाद।